नमस्कार दोस्तों, REET Mains अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा के अंदर राजस्थान जीके के अंदर हमें एक टॉपिक मिलता है राजस्थानी भाषा। दोस्तों राजस्थानी भाषा के अंदर चार टॉपिक जोड़े गए हैं, जिनमें पहला टॉपिक आता है हमारे राजस्थान की क्षेत्रीय बोलियां। दोस्तों शायद आपने अध्ययन भी इनका किया होगा, लेकिन मैं इतना कहता हूं चाहे आप लेवल प्रथम से हो चाहे लेवल द्वितीय से हो, इस क्लास को अगर आप देख लेंगे तो ये राजस्थान की जो क्षेत्रीय बोलियां हैं, ये टॉपिक आपको आसानी से याद हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लिख भी रखा है, बस इतना पढ़ लो, क्वेश्चन भी यहाँ से बाहर से बाहर नहीं जाएगा। जो महत्वपूर्ण फैक्ट है, तथ्य हैं, वो भी आपको सामने साथ है इस क्लास के अंदर मैं बताता जाऊंगा। दूसरी बात, एनसीईआरटी, आरबीएससी और हिंदी ग्रंथ अकादमी, इन तीनों का निचोड़ हम इस क्लास के अंदर लेकर आ रहे हैं। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये नोट्स चाहिए होंगे और नोट्स आपको मिलेंगे Kuchaman Online Classes ऐप पर। ऐप के स्टोर में जाइए, स्टोर के अंदर राजस्थानी जी, राजस्थान जी के रीट के लिए जो है उसी में ये नोट्स मिल जाएंगे। दोस्तों फिर भी आपको कोई जानकारी चाहिए तो यहाँ पर दी गई है इंस्टाग्राम आईडी, जिस पर जाकर आप मेरे को मैसेज करके जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों एक बार सभी साथी इस क्लास को लाइक, शेयर और जो नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। आज हम देखेंगे राजस्थान की क्षेत्रीय बोलियां। दोस्तों वैसे आप सभी साथियों को पता है, क्योंकि आप सभी साथी हमारे साथ रीट के लिए राजस्थान जीके की तैयारी कर रहे हैं, तो हम कोई भी क्लास शुरू करते हैं उससे पहले उसकी नॉर्मल जानकारी आपके सामने रखते हैं। उसी प्रकार आज की क्लास देखिए, राजस्थानी भाषा से तात्पर्य राजस्थान नामक भूभाग में बोली जाने वाली जन भाषा के लिखित तथा मौखिक साहित्य से है। राजस्थानी भाषा यानी राजस्थान भूभाग यानी राजस्थान राज्य, इस राजस्थान राज्य का जो भूभाग है उस पर जन भाषा जिसका हमें लिखित और मौखिक जो साहित्य मिलता है उसी को भाषा, राजस्थानी भाषा हम कह सकते हैं। दोस्तों राजस्थानी भाषा का उद्भव शौरसेनी, शौरसेनी के गुर्जर अपभ्रंश से माना जाता है। जो राजस्थानी भाषा है इसका उद्भव किससे माना जाता है? शौरसेनी के गुर्जर अपभ्रंश से। यह क्वेश्चन आया हुआ है पहले भी एग्जामों के अंदर। दोस्तों विक्रम संवत 835 में उद्योतन सूरी द्वारा लिखित कुवलयमाला में वर्णित 18 देसी भाषाओं में मरुदेश या मरुदेश की जो भाषा है वो मरुवाणी है, इसका भी उल्लेख किया गया। किसमें? कुवलयमाला, जो उद्योतन सूरी का ग्रंथ है अठारह सौ पैंतीस, सॉरी आठ सौ पैंतीस का।
835 का है, उसके अंदर दोस्तों। अब देखिए मरुवाणी जो पश्चिमी राजस्थान की क्या थी, भाषा थी, है आज भी, ये नहीं है कि आज चली गई है। बात हम कुवलयमाला ग्रंथ के समय की कर रहे हैं। उस समय जो मरुवाणी है वो पश्चिमी राजस्थान की क्या थी, भाषा थी दोस्तों। राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द सर्वप्रथम जॉर्ज अब्राहम, अब्राहम ग्रियर्सन ने 1912 ईस्वी में लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया ग्रंथ में प्रयुक्त किया। राजस्थान की जो भाषा है, हम मरुवाणी की तो यहां पर बात कर रहे हैं, लेकिन इसके लिए राजस्थानी शब्द कहां से आया? ये राजस्थानी जो शब्द की हम बात कर रहे हैं यह आया था जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन के द्वारा। उनका ग्रंथ है linguistic, linguistic survey of India. इस ग्रंथ में उन्होंने 1912 के अंदर राजस्थान क्षेत्र की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द है यह प्रयुक्त किया दोस्तों। समझ गया? आगे देखिए, राजस्थानी भाषा का विकास अपभ्रंश से हुआ है दोस्तों। किससे हुआ है? अपभ्रंश से हुआ है। शौरसेनी के गुर्जर अपभ्रंश से माना जाता है। तो किससे हुआ है? अपभ्रंश से। डॉक्टर एल पी टेसिटोरी के अनुसार राजस्थानी भाषा 12वीं सदी के लगभग अस्तित्व में आ चुकी थी। एल पी टेसिटोरी ये मानते हैं कि जो राजस्थानी भाषा है ये बारहवीं सदी के बारहवीं सदी है उसके लगभग क्या थी, अस्तित्व में थी दोस्तों। आगे चलिए, अब देखिए एक चार चीजें लेकर आया हूं। राजस्थानी भाषा के विकास को निम्न चरणों से स्पष्ट किया जा सकता है। देखिए, एक हम पढ़ते हैं गुर्जर अपभ्रंश, फिर पढ़ते हैं प्राचीन राजस्थानी, फिर पढ़ते हैं मध्य राजस्थानी और फिर पढ़ते हैं अवराचीन राजस्थानी जो वर्तमान में चल रही है। जो गुर्जर अपभ्रंश है ये 11वीं से 13वीं शताब्दी के बीच था। प्राचीन राजस्थानी है तो 13वीं से 16वीं शताब्दी, मध्य राजस्थानी 16वीं से 18वीं शताब्दी और वर्तमान या अर्वाचीन जो राजस्थानी है ये 18वीं शताब्दी से वर्तमान तक, आज तक, अभी तक जो बात कर रहे हैं अब तक दोस्तों। समझ गए? ये एक क्रम है जिसमें राजस्थानी भाषा है उसका विकास होता गया दोस्तों। समझ गए? ये नॉर्मल जानकारी हो गई। अब चलते हैं प्रचलित भाषाएं एवं बोलियों की तरफ दोस्तों। एक चीज हम पढ़ते हैं डिंगल पिंगल, वो जानकारी भी यहीं पर दे दूंगा मैं क्या होती है, उसके बाद कौन से क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है वो आपको बता दूंगा। राजस्थानी भाषा के उद्भव को लेकर विभिन्न विद्वानों में विभिन्न मतभेद है। डॉक्टर एल पी टेसिटोरी के अनुसार राजस्थानी भाषा का उद्भव शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है और हमने पढ़ा था शौरसेनी के गुर्जर अपभ्रंश से राजस्थानी भाषा का क्या हुआ है, उद्भव हुआ है। राजस्थानी भाषा को राजस्थानी साहित्य के अनुसार दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, एक तो है डिंगल, दूसरा है पिंगल। राजस्थानी जो साहित्य है इसके अनुसार राजस्थानी भाषा को दो भागों में बांटा गया है।
अगर हम बोलियों की बात करेंगे ना, राजस्थान में बोली जाने वाली बोलियां, तो उनको दो भागों में बांट देंगे हम, लेकिन वो अलग चीज है। अब भी हम बात कर रहे हैं राजस्थानी साहित्य के अनुसार, तो साहित्य के अनुसार दो है, एक डिंगल दूसरी पिंगल। कहां पर कैसे, इनके बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं डिंगल की दोस्तों। डिंगल पश्चिमी राजस्थानी मारवाड़ी का साहित्यिक रूप डिंगल कहलाता है। पश्चिमी राजस्थानी यानी मारवाड़ी यानी मरुवाणी का जो साहित्यिक रूप है वो क्या कहलाता है? डिंगल कहलाता है दोस्तों। इसका विकास गुर्जरी अपभ्रंश से हुआ है। किससे हुआ है? गुर्जरी अपभ्रंश से विकास हुआ है डिंगल का। बात करें पिंगल की, तो पिंगल का विकास हुआ है शौरसेनी अपभ्रंश से। ये दोनों याद रखने, सीधा क्वेश्चन बनकर आ सकता है एग्जाम के अंदर। डिंगल का अधिकांश साहित्य चारण कवियों के द्वारा लिखा गया। डिंगल साहित्य है, इसका जो साहित्य आपको देखना है, डिंगल का साहित्य वो किनके द्वारा लिखा गया है? चारण कवियों के द्वारा लिखा गया दोस्तों। तो डिंगल पश्चिमी राजस्थान का जो साहित्यिक रूप है वो दोस्तों। अब बात कर लेते हैं पिंगल की। ब्रज भाषा एवं पूर्वी राजस्थानी का साहित्यिक रूप पिंगल कहलाता है। ब्रज, उदयपुर, धौलपुर, वहां पे तो ब्रज भाषा और पूर्वी राजस्थानी का जो साहित्यिक रूप है उसको क्या कहते हैं हम? पिंगल कहते हैं। और इसका विकास हुआ है शौरसेनी अपभ्रंश से। किससे हुआ है? शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। पिंगल का अधिकांश साहित्य भाट जाति कवियों के द्वारा लिखा गया है, डिंगल का चारण जाति द्वारा, और पिंगल जो है इसका साहित्य है वो भाट जाति के जो कवि है उनके द्वारा लिखा गया दोस्तों। यह हो गया डिंगल और पिंगल आपका। आगे चलिए, डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने राजस्थानी बोलियों को पांच मुख्य वर्गों में विभक्त किया है, परंतु सामान्यतया राजस्थान की बोलियों को दो भागों में विभक्त किया जा सकता है, पश्चिमी राजस्थान और पूर्वी राजस्थान। जैसे पश्चिमी राजस्थान में मारवाड़ी, मेवाड़ी, बागड़ी, शेखावटी आएगी। पूर्वी राजस्थान में ढूंढाड़ी, हाड़ौती, मेवाती, अहीरवाटी जिसको हम राठी बोलते हैं, ये आएगी। यहां से कहने का मतलब है कि जो हमारी बोलियां हैं उनको हमने दो भागों में, एक तो हम पश्चिमी राजस्थान की बोलियां, दूसरी पूर्वी राजस्थान की बोलियां, और इसी के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। सबसे पहले जो पश्चिमी राजस्थान की बोलियां हैं, पश्चिमी राजस्थान में कौन सी बोली कहां पर बोली जाती है, इसके बारे में हम तैयारी करेंगे। तो चलिए मित्रों बात करते हैं पश्चिमी राजस्थान की बोलियों की। और पश्चिमी राजस्थान की बोलियों में सबसे पहले जो हमारी बोली आ रही है वो है मारवाड़ी दोस्तों। कौन सी है? मारवाड़ी। देखिए पहली लाइन है ना, पहला कथन है ना, इससे क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में। मारवाड़ी बोली क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान की बोलियों में प्रथम स्थान रखती है। क्वेश्चन आया था राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वप्रथम कौन सी बोली आती है, तो वो है आपकी मारवाड़ी दोस्तों। इसका प्रारंभ आठवीं सदी से माना जाता है, जो मारवाड़ी मरुवाणी आठवीं सदी से, क्योंकि कुआलायमाला जो ग्रंथ मिलता है उसके समय से है ये। ये मुख्य रूप से पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर, बीकानेर, पाली, जैसलमेर, नागौर, जालोर, सिरोही जिलों में बोली जाती है। जोधपुर, बीकानेर, पाली, जैसलमेर, नागौर, जालोर, सिरोही, जालोर, सिरोही, नागौर, यहां पर अलग भी बोलियां बोली जाती है, लेकिन मुख्य रूप से कौन सी है? मारवाड़ी है दोस्तों। अब एक क्वेश्चन ये बनता है, विशुद्ध मारवाड़ी जोधपुर एवं आसपास के क्षेत्र में बोली जाती है। सीधा क्वेश्चन आ सकता है, राजस्थान में विशुद्ध मारवाड़ी कहां पर बोली जाती है? जोधपुर का जो क्षेत्र है ना, जोधपुर शहर, जोधपुर के आसपास का क्षेत्र, वहां पर दोस्तों। मारवाड़ी का साहित्यिक रूप डिंगल कहलाता है, जो हमने अभी अभी पढ़ा है। मारवाड़ी का साहित्यिक रूप क्या कहलाता है? डिंगल कहलाता है। अधिकांश जैन साहित्य मारवाड़ी बोली में ही लिखा गया है। जैन साहित्य की अगर हम बात करें तो वो किसमें? मारवाड़ी में। जैसे वेली कृष्ण रुक्मणी री, मूमल, ये जो मिलते हैं ना हमें, ये किसमें? मारवाड़ी भाषा के अंदर लिखे गए हैं दोस्तों। यह है आपकी मारवाड़ी, मारवाड़ी बोली दोस्तों। अब बात करते हैं मारवाड़ी की उपबोलियों की। मारवाड़ी की उपबोलियों में देखिए मेवाड़ी है, बीकानेरी है, बागड़ी है, ठट्टी है, थल्ली है, शेखावाटी है, खेराड़ी है, देवड़ावाटी है, नागौरी है, गोड़वाड़ी है आदि मारवाड़ी भाषा की प्रमुख बोलियां व उपबोलियां। चलिए एक एक के बारे में हमें अध्ययन करना है। तो सबसे पहले जो हमारे मारवाड़ी की उपबोलियों में आ रही है वो है मेवाड़ी। मेवाड़ी नाम से पता, मेवाड़। अब देखिए मेवाड़ क्षेत्र की है तो उदयपुर व उसके आसपास के क्षेत्र को मेवाड़ और यहां की बोली मेवाड़ी कहलाती है। उदयपुर और आसपास का क्षेत्र को हम मेवाड़ के नाम से जानते हैं, मेवाड़ रियासत पढ़ते हैं ना, और उससे क्षेत्र में जो बोली बोली जाती है उसको क्या कहते हैं? मेवाड़ी कहते हैं। यह मुख्यतः उदयपुर, चित्तौड़गढ़ एवं राजसमंद जिलों में बोली जाती है। मेवाड़ी कहां पर बोली जाती है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद जिलों में। यह मारवाड़ी के बाद राजस्थान में सर्वाधिक बोली जाने वाली बोली है। सर्वाधिक क्षेत्र पर है मारवाड़ी। उसके बाद अगर बात करें कि कौन सी बोली बोली जाती है मारवाड़ी के बाद, तो बात आएगी मेवाड़ी की। फिर भी इस बोली में साहित्य का सृजन कम हुआ। जितना मारवाड़ी में साहित्य सृजन हुआ उतना इसमें साहित्य नहीं लिखा गया। महाराणा कुंभा के द्वारा रचित कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति किस भाषा में? मेवाड़ी भाषा में। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है वो मेवाड़ी भाषा के अंदर लिखी गई है दोस्तों। मारवाड़ी, मारवाड़ी की बोलियों के अंदर मेवाड़ी होगी। आगे आती है वागड़ी दोस्तों। देखिए वागड़ी के बारे में अगर हम बात करते हैं, डूंगरपुर एवं बांसवाड़ा के सम्मिलित क्षेत्र, क्षेत्रों का प्राचीन नाम बागड़ था।
समझे? इसलिए इस क्षेत्र की बोली बागड़ी कहलाती है दोस्तों। आया समझ में? यहां पर इस बोली पर गुजराती भाषा का अधिक प्रभाव है और यह क्वेश्चन आया हुआ है, निम्न में से किस बोली पर गुजराती भाषा का अधिक प्रभाव है? तो वागड़ी दोस्तों। ये मेवाड़ के दक्षिणी भाग, दक्षिणी अरावली क्षेत्र व मालवा के पर्वतीय क्षेत्रों तक बोली जाती है दोस्तों। और डॉक्टर ग्रियर्सन ने इसी बोली वागड़ी को ही क्या कहा है? बीली बोली कहा है दोस्तों। डॉक्टर ग्रियर्सन ने वागड़ी को क्या कहा है? बीली बोली, क्योंकि ये बिलू का क्षेत्र है इस वजह से दोस्तों। यह हो गई वागड़ी। अगली बोली में चलिए, पश्चिमी राजस्थान की बोलियां देख रहे हैं उनमें अगली आ रही है हमारी शेखावाटी बोली। शेखावाटी क्षेत्र सीकर, चूरू, झुंझुनू। तो देखिए ये सीकर, चूरू, झुंझुनू में बोली जाने वाली बोली है दोस्तों। इस पर मारवाड़ी और ढूंढाड़ी, मारवाड़ी और ढूंढाड़ी का प्रभाव दिखाई देता है। किस पर? शेखावाटी, क्योंकि ढूंढाड़ को भी टच करता है तो मारवाड़ को भी टच करता है, इस वजह से दोनों का प्रभाव है आपको शेखावाटी पर देखने को मिलेगा दोस्तों। बात करें नेक्स्ट बोली की, जो है धाटी। धाटी मुख्यतः बाड़मेर के आसपास बोली जाती है। बाड़मेर जब भी जाओ ना तो उसके पास जो बोली बोली जाती है वो है धाटी बोली। कौन सी है? धाटी बोली है दोस्तों। आगे चलिए, अगली बोली आती है हमारी गोडवाड़ी बोली दोस्तों। देखिए गोडवाड़ी जालोर जिले की आहोर तहसील से लेकर, जालोर जिले की आहोर तहसील से लेकर पाली जिले तक बोली जाने वाली ये मारवाड़ी की उपबोली है दोस्तों। कौन सी? गोडवाड़ी। कहां पर? जालोर में आहोर तहसील है, वहां से लेकर पाली तक बोली जाती है गोडवाड़ी बोली दोस्तों। बीसलदेव रासो इसी भाषा में रचित है। सीधा आ जाए कि बीसलदेव रासो है वो किस भाषा में? तो गोडवाड़ी भाषा के अंदर रचित है दोस्तों। अगली है देवड़ावाटी। देवड़ावाटी है ना, ये मारवाड़ी की क्या है? उपबोली है, जो सिरोही वह इसके आसपास के क्षेत्रों में बोली जाती है। देवड़ावाटी सिरोही और सिरोही के आसपास का जो क्षेत्र है वहां पर देवड़ावाटी बोली बोली जाती है दोस्तों। ये हो गई पश्चिमी राजस्थान की मुख्य बोली। अब बीकानेरी बोली है तो बीकानेर में, नागौरी बोली है तो नागौर में, नाम से ही पता चल जाएगा यहां पर तो। अब चलते हैं हम पूर्वी राजस्थान की बोलियों की ओर। और पूर्वी राजस्थान की बोलियों में मुख्य बोली आती है ढूंढाड़ी दोस्तों। कौन सी है? ढूंढाड़ी। समझ गए? ढूंढाड़ी जिसका शेखावाटी पर प्रभाव है, समझ गए? देखिए उत्तरी जयपुर के अतिरिक्त, उत्तरी जयपुर है उसको छोड़ दीजिए, उसके अतिरिक्त शेष जयपुर, समझे? उत्तरी जयपुर को छोड़ना है हमें, बाकी जयपुर है उसमें किशनगढ़, टोंक, लावा तथा अजमेर मेरवाड़ा के पूर्वी अंचलों में प्रयुक्त होने वाली बोली ढूंढाड़ी कहलाती है। ढूंढाड़ क्षेत्र कहते हैं ना हम इसको।
तो वहां पर देखिए उत्तरी जयपुर को छोड़कर बाकी जयपुर है, किशनगढ़ है, टोंक है, लावा है, अजमेर मेरवाड़ा का पूर्वी भाग है, यहां पर ढूंढाड़ी बोली बोली जाती है। ढूंढाड़ी पर गुजराती, मारवाड़ी और ब्रिज भाषा का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है, क्योंकि पूर्व की ओर ब्रज भाषा का क्षेत्र लग जाता है इस पर, पश्चिम की ओर मारवाड़ी का लग जाता है, दक्षिण की ओर दक्षिण की ओर बांसवाड़ा उस साइड का क्षेत्र लगता है, जिस वजह से गुजराती का भी प्रभाव पड़ता है। मतलब तीन भाषाओं का प्रभाव आपको ढूंढाड़ी पर मिलेगा। एक क्वेश्चन आया हुआ है, ये याद रख लेना। ढूंढाड़ी बोली को जयपुरी या जाड़साई भी कहते हैं, जयपुरी या जाड़साई बोली भी कहा जाता है दोस्तों, जयपुरी या जाड़साई बोली। पूर्वी राजस्थान की दूसरी बोली आती है, वो आती है हमारी हाड़ौती बोली दोस्तों। देखिए हाड़ौती, हाड़ौती क्षेत्र में कोटा, बूंदी, बारा तथा झालावाड़ का क्षेत्र क्या कहलाता है? हाड़ौती। और यहां की बोली क्या कहलाती है? हाड़ौती कहलाती है। हाड़ौती क्षेत्र की बोली हाड़ौती बोली दोस्तों। हाड़ौती को ढूंढाड़ी की ही उपबोली माना जाता है। जो हाड़ौती है ना, इसको ढूंढाड़ी की ही उपबोली माना गया है दोस्तों। हाड़ौती का भाषा के अर्थ में सर्वप्रथम प्रयोग केलोंग के हिंदी ग्रामर में सन 1875 ईस्वी में किया गया। जो हाड़ौती बोली है, भाषा के रूप में इसका प्रयोग किया था केलोंग ने हिंदी ग्रामर में 1875 के अंदर, समझ गए। और सूर्यमल मिश्रण का अधिकांश साहित्य है वो किसमें लिखा गया है? हाड़ौती भाषा, हाड़ौती बोली के अंदर लिखा गया है सूर्यमल मिश्रण का दोस्तों। समझ में आ गया। आगे चलिए, नेक्स्ट आती है हमारी तोरावाटी दोस्तों। यह भी इंपॉर्टेंट चीज है, यहां से देखना, ये शेखावाटी क्षेत्र की बोली है, वैसे थोड़ा ध्यान से देखना। झुंझुनू जिले का दक्षिणी भाग, सीकर जिले का पूर्वी भाग एवं दक्षिणी पूर्वी भाग, सीकर का पूर्वी दक्षिणी पूर्वी भाग व जयपुर का उत्तरी भाग, हमने छोड़ा था ना जयपुर का, ढूंढाड़ी में जयपुर का उत्तरी भाग, तो वहां पर जयपुर का उत्तरी भाग तोरावाटी कहलाता है तथा इस क्षेत्र की बोली तोरावाटी कहलाती है। तो झुंझुनू का तो है दक्षिणी, सीकर का पूर्वी दक्षिणी पूर्वी और जयपुर का उत्तरी भाग, ये तोरावाटी क्षेत्र है और यहां की बोली कौन सी हो गई? तोरावाटी हो गई। इसके अलावा देखिए पंचवारी बोली, लाल सोट से सवाईमाधोपुर के मध्य जो बोली बोली जाती है उसको पचवारी बोली कहते हैं। राजावाटी जयपुर जिले के पूर्वी भाग की बोली है राजावाटी दोस्तों। जयपुर जिले में जो पूर्वी भाग है वहां पर राजावाटी बोली बोली जाती है दोस्तों। आगे चलिए, नेक्स्ट आती है मेवाती बोली, इंपॉर्टेंट रह सकती है मेवाती आपके लिए।
अलवर व भरतपुर जिलों का मेव, अलवर व भरतपुर जिलों का क्षेत्र मेव जाति की बहुलता के कारण मेवात कहलाता है और यहाँ की बोली मेवाती कहलाती है। अलवर भरतपुर जिलों में मेव जाति का बाहुल्य है, उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? मेवात। और वहां पर जो बोली बोली जाती है उसको मेवाती कहते हैं। उद्भव एवं विकास की दृष्टि से मेवाती पश्चिमी हिंदी व राजस्थानी के मध्य सेतु का कार्य करती है। हिंदी और राजस्थानी के मध्य सेतु का काम करती है मेवाती बोली। अभी बोल रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा आएगा ऐसा ही क्वेश्चन कि हिंदी और राजस्थानी के मध्य सेतु का कार्य करने वाली राजस्थान की कौन सी बोली है? मेवाती बोली है। समझ गए? मेवाती बोली पर मुख्यतः ब्रज भाषा का प्रभाव दिखाई देता है, क्योंकि ब्रज भाषा भरतपुर आगे बोली जाती है तो वहां का प्रभाव मिलेगा इस पर। मेवाती मुख्यतः अलवर की किशनगढ़, तिजारा, रामगढ़, गोविंदगढ़, लक्ष्मणगढ़ तहसीलों तथा भरतपुर की कामा, डिग व नगर तहसीलों के पश्चिम उत्तर भाग तथा हरियाणा के गुरुग्राम जिले में बोली जाती है। यहां से देखिए मेवाती कहां कहां पर बोली जाती है। एक तो अलवर की तीन चार तहसीलें हैं, देखिए किशनगढ़, तिजारा, रामगढ़, गोविंदगढ़, लक्ष्मणगढ़। भरतपुर की एक कामा, डिग व नगर, और गुरुग्राम है ना, गुरुग्राम हरियाणा का, उसका क्षेत्र, यहां पर जो बोली बोली जाती है वो है मेवाती बोली दोस्तों। लालदासी व चरणदासी संप्रदाय का साहित्य किसमें है? मेवाती भाषा में। लालदासी चरणदासी संप्रदाय, हमारे राजस्थानी भाषा में संत एवं संप्रदाय का टॉपिक भी जोड़ा गया, संप्रदाय, तो संप्रदाय हम पढ़ेंगे वहां पे, तो लालदासी और चरणदासी दोनों आएंगे, और इनका जो साहित्य है वो किसमें है? मेवाती भाषा के अंदर है दोस्तों। आ गया समझ में? यह है मेवाती। अगली बोली में चलिए, अगली आ रही है अहीरवाटी, जिसको हम बोलते हैं राठी। आभीर जाति के क्षेत्र की बोली होने के कारण इसको अहीरवाटी या हीरवाल कहा जाता है। अहीरवाटी, राठी, हीरवाल, समझ गए? इंपॉर्टेंट चीज। जबकि ऐतिहासिक दृष्टि से इस क्षेत्र को राठ और यहां की बोली को राठी कहा जाता है। कहां बोली जाती है? क्षेत्र में चलिए, राठ किस क्षेत्र को कहते हैं? अलवर के बहरोड, मुंडावर तथा किशनगढ़ के पश्चिमी भाग, ये किशनगढ़ अजमेर वाला, जयपुर के कोटपुतली में बोली जाती है। ये कौन सी? अहीरवाटी बोली दोस्तों। कवि जोधराज का हमीर रासो और शंकर राव का भीम विलास किसमें है? हीरवाल में। किसमें है? अहीरवाटी में। किसमें है? राठी बोली में या राठी भाषा में लिखा गया ग्रंथ है हमीर रासो व भीम विलास दोस्तों। यह हो गई अहीरवाटी, जो अलवर, जयपुर की कोटपुतली तहसील यहां पर बोली जाती है। अगली बोली आती है मालवी दोस्तों। देखिए मालवी के बारे में, ये मालवा क्षेत्र में प्रयुक्त होने वाली बोली है। मालवा, मालवा के जो टच इलाका है, मालवा मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ इलाका, मालवा मध्य प्रदेश को ही बोलते हैं हम वैसे तो पुराने समय में मालवा मध्य प्रदेश को बोलते थे और मालवी बोली वहीं पर है। अब जो राजस्थान का मध्य प्रदेश के साथ टच है वहां पर मालवी बोली है, जैसे झालावाड़, प्रतापगढ़, कोटा के समीपवर्ती क्षेत्रों में ये बोली जाती है। इस बोली में कहीं कहीं मराठी एवं गुजराती का भी प्रभाव दिखाई देता है। किसमें? मालवी में। बात करते हैं रांगड़ी की। मालवी बोली का रांगड़ी रूप कर्कश है। मालवी बोली का ही रूप है रांगड़ी। और रांगड़ी बोली में फर्क क्या है मालवी में कि रांगड़ी जो भाषा है, बोली है, ये कर्कश बोली है दोस्तों, जो मालवा क्षेत्र के राजपूतों द्वारा बोली जाती है दोस्तों। मालवी झालावाड़, प्रतापगढ़, कोटा के समीपवर्ती क्षेत्र में बोली जाती है और मालवी का ही जो क्षेत्र है वहां पर, मालवा का ही जो क्षेत्र है जो राजपूतों के द्वारा वहां पर एक कर्कश बोली बोली जाती है, उसको कहते हैं रांगड़ी। अगली बोली में चलते हैं पूर्वी राजस्थान की, तो आती है निमाड़ी दोस्तों। ये मालवी की उपबोली है। निमाड़ी को दक्षिणी राजस्थान भी कहा जाता है, निमाड़ी को दक्षिणी राजस्थानी भी कहा जाता है दोस्तों। इस पर गुजराती, बिली, खानदेशी बोली का प्रभाव दिखाई देता है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि इस बोली पर गुजराती, बिली और खानदेशी का प्रभाव है निमाड़ी पर दोस्तों। अगली है खेराड़ी। ये शाहपुरा, भीलवाड़ा और बूंदी के कुछ क्षेत्रों में बोली जाती है। खेराड़ी शाहपुरा, भीलवाड़ा में और बूंदी के कुछ क्षेत्रों में। ये बोली ढूंढाड़ी, मेवाड़ी और हाड़ौती का मिश्रित रूप है। खेराड़ी है ना, इसमें ढूंढाड़ी भी मिली हुई है, मेवाड़ी भी मिली हुई है और हाड़ौती भी मिली हुई है दोस्तों। ये थी राजस्थान की बोलियां। सभी बोलियां जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो सभी बोलियां यहां पर आ गई है दोस्तों। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य लेकर आ रहा हूं, इन्हीं में से जो हमने पढ़ा इनमें से ही जो टॉप के क्वेश्चन बनते हैं, चलिए देखते हैं इनको। राजपूताना के संपूर्ण क्षेत्र पर भिन्न भिन्न बोलियों के लोग निवास करते हैं तथा एक ढाणी से दूसरी ढाणी में जाने पर बोली बदल जाती है। ये किसने कहा था? कर्नल जेम्स टोड ने ये कहा था दोस्तों। मारवाड़ी का नाम कुवलयमाला में क्या मिलता है? मरु भाषा या मरु वाणी दोस्तों। मारवाड़ी विस्तार माना जाता है कहां पर? जोधपुर, बीकानेर, पाली, जैसलमेर, नागौर, जालोर और सिरोही में। मारवाड़ी का विशुद्ध रूप देखा जा देखा जाता है कहां पर? जोधपुर के अंदर। ये चीजें हमने पढ़ ली अभी। राजस्थानी बोलियों में क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान है किसका? मारवाड़ी का। किसका है मित्रों? मारवाड़ी का प्रथम स्थान है। आगे चलिए, मेवाड़ी, वागड़ी, शेखावाटी, थल्ली, बीकानेरी, नागौरी, ढटकी, खेराड़ी, देवड़ावाटी व गोडवाड़ी आदि है मारवाड़ी भाषा की उपबोलियां। उदयपुर व आसपास के क्षेत्रों में बोली जाने वाली बोली मेवाड़ी है, जो मारवाड़ी के बाद दूसरी बड़ी बोली है। बागड़ी बोली पर सर्वाधिक प्रभाव है किसका? गुजराती का। हमने वहां पे बागड़ी वागड़ी बागड़ी बोली है ये। ग्रियर्सन ने बागड़ी को किस नाम से संबोधित किया है? बिली बोली के नाम से। किसके नाम से? बिली बोली के नाम से। ढूंढाड़ी भाषा का प्राचीनतम उल्लेख मिलता है, यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रह सकता है। ढूंढाड़ी भाषा का प्राचीनतम उल्लेख कहां पर? आठ देश गुजरी पुस्तक के अंदर। मत्स्य प्रदेश में बोली जाने वाली बोली मेवाती है दोस्तों। ढूंढाड़ी भाषा के उपनाम जयपुरी या जाड़साई, जो मैंने आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करके भी बताया था दोस्तों। इसके अलावा आगे चलिए, जयपुर के दक्षिण पूर्व एवं टोंक के पश्चिम भाग में बोली जाने वाली बोली कौन सी है? चौरासी बोली है। मेवाती भाषा पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ा है? ब्रज भाषा का पड़ा है। पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी व राजस्थानी भाषा के मध्य सेतु मानी जाती है मेवाती भाषा। यह क्वेश्चन भी आपको इंपॉर्टेंट बताया था मैंने। सवाई माधोपुर के पश्चिम में टोंक के दक्षिण में बोली जाती है। सवाई माधोपुर के पश्चिम दक्षिण के टोंक में, टोंक के दक्षिण में कौन सी? नागरचोल दोस्तों। राजस्थान की वह बोली जिसमें वर्तमान काल के लिए छह व भूतकाल के लिए छी छो का प्रयोग होता है, वह है ढूंढाड़ी भाषा। छह छी छह छो, समझ गए। कांतली नदी के आसपास के क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तोरावाटी। कौन सी है? तोरावाटी। पश्चिमी राजस्थान व लूनी बेसिन क्षेत्र में बोली जाने वाली बोली गोडवाड़ी। कौन सी है? गोडवाड़ी है। और रांगड़ी किन दो बोलियों की मिश्रित बोली है? मारवाड़ी और मालवी की मिश्रित बोली है रांगड़ी। कौन सी है? रांगड़ी दोस्तों। और ये थी राजस्थान की प्रमुख बोलियां। एक बार सभी साथी कमेंट करके बता दीजिए मेरे को कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। अगर पसंद आई है तो कम से कम पांच मित्रों तक शेयर कर देना, आपको मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है दोस्तों। कोई भी जानकारी चाहिए तो यहाँ पर इंस्टाग्राम आईडी दी गई है और ये नोट्स मिल जाएंगे आपको Kuchaman Online Classes ऐप पर। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।